Sanatan Dharma को लेकर विवादित बयान देने वाले डीएमके नेता उदयनिधि स्टालिन ने अब राम मंदिर पर बयान दिया है। एक बार फिर उन्होंने विवादित बयान दिया है। उदयनिधि ने कहा कि हम मस्जिद को तोड़कर उसकी जगह पर बने मंदिर का समर्थन नहीं करते हैं। उन्होंने आगे कहा कि हम किसी भी मंदिर निर्माण के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन हम उस स्थान पर मंदिर बनाने का समर्थन नहीं करते हैं जहां एक मस्जिद को ध्वस्त किया गया था। बता दें कि बीते साल उन्होंने Sanatan Dharma की तुलना डेंगू और कोरोना वायरस से की थी। उदयनिधि ने कहा था कि Sanatan Dharma dengue-malaria और कोरोना की तरह है, जिसका महज विरोध नहीं किया जा सकता, बल्कि इसे खत्म किया जाना चाहिए। उदयनिधि के बयान पर काफी हंगामा हुआ था। बीजेपी ने डीएमके पर जमकर प्रहार किया था। बीजेपी नेता अमित मालविया ने कहा था कि डीएमके नेता देश की 80 प्रतिशत हिंदू आबादी के खात्मे की बात कर रहे हैं। वहीं उनकी विवादित टिप्पणी को लेकर उनके खिलाफ केस भी दर्ज किया गया था। इसको लेकर पटना की MP/MLA अदालत ने इसी सोमवार को संज्ञान पत्र जारी किया है। अदालत ने उदयनिधि को 13 फरवरी को अदालत में उपस्थित होने का आदेश भी दिया है। वहीं अब देखना ये होगा कि उदयनिधि का ये बयान कैसा राजनीतिक मोड़ पकड़ता है। बने रहिए mobile news 24 के साथ। ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।